Anganwadi में धूम।
अस्सलामुअलैकुम। हम हफ़्ते के तीन दिन Anganwadi में छोटे ग्रुप में बच्चों के साथ सरगर्मियाँ करेंगे। पीर, बुध और जुम्मा के दिन 45 मिनट की सरगर्मियाँ होंगी, जिसमें हाज़िरी, नज़रसानी या दोहराना, बच्चों के गाने कहानी, अदद हुर्फ पढ़ना और होमवर्क होगा। अब हम बच्चों के साथ हफ़्ते में तीन दिन कौन कौन सी सरगर्मियाँ करने वाले हैं, इसके बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं पीर के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियों के बारे में।
हाज़िरी। बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर अस्सलाम वालेकुम टीचर बोलने के लिए मालूमात दें। अब बच्चों को लंगड़ी कूद मुकाबले की सरगर्मी करवाएँ। इसके बाद पिछले जुम्मा को हमने कौन सी सरगर्मियाँ की थीं, इसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। इसके बाद आसपास की या घर की दस्तयाब चीज़ें लेकर बच्चों को तरतीब लगाना सिखाएँ। अब बच्चों को कहानी सुनाएँ, जैसे एक दिन चींटी, चिड़िया और बिल्ली को भूख लगी थी। चिड़िया चावल लाई, चींटी चीनी और बिल्ली दूध लाई। तीनों ने खीर बनाई और मज़े से खाई। अब कहानी के मुताबिक तस्वीर बनाने के लिए कहें। बच्चों ने जो तस्वीर बनाई है उस पर कुछ सवालात पूछें और तस्वीर के बारे में कुछ लिखने के लिए कहें। इसके बाद अल्फाज पढ़ने की सरगर्मी करवाएँ। आखिर में बच्चों के ज़रिए बनाई गई तस्वीर में रंग भरकर लाने का होमवर्क दें।
बुध के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियाँ।
हाज़िरी। बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर यस मैम बोलने के लिए मालूमात दें। अब बच्चों को आड़ी तिरछी कूद की सरगर्मी करवाएँ। इसके बाद पीर को हमने कौन सी सरगर्मियाँ की थी, इसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। इसके बाद होली त्यौहार पर बच्चों के साथ बातचीत करें, जैसे होली का त्यौहार क्यों मनाते हैं, होली का त्यौहार आप कैसे मनाते हो वगैरह। इसके बाद आई होली आई होली बच्चों के इस गाने को बच्चों को करवाएँ। इसके बाद सभी रंगों से होली खेलें। आखिर में बच्चों का होमवर्क चेक करें।
जुम्मा के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियाँ।
हाजिरी। बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर गुड मॉर्निंग मैम बोलने के लिए मालूमात दें। इसके बाद बच्चों को दुम पकड़ने की सरगर्मी करवाएँ। जैसे एक बच्चे के कमर पर दुपट्टा बांधकर दुम बनाएँ। बच्चा दुम पकड़ो ऐसा बोलते हुए भागेगा। दूसरे बच्चे उसकी दुम पकड़ेंगे। दौड़ते हुए एक दूसरे के पीछे पीछे कपड़े की दुम पकड़कर रेलगाड़ी की तरह लंबी दुम बनाएँ। अब बुध को हमने कौन सी सरगर्मियाँ की थी, इसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। इसके बाद बच्चों को अपना तारुफ देने के लिए कहें, जैसे उनका पूरा नाम, पता, वालिद और वालदा का नाम, मोबाइल नंबर वगैरह। अब बच्चों को एक किताब का तारुफ कराएँ, जैसे कहानी का नाम कहाँ लिखा है, कहानी कहाँ से शुरू होती है वगैरह। अब pratham बुक्स मेरे दोस्त या कोई भी दस्तयाब कहानी की किताब पढ़कर सुनाएँ। कहानी के बाद आसान और मुश्किल सवाल पूछें। इसके बाद दस्तयाब चीज़ों से गिनती करना सिखाएँ। इसके बाद बच्चों को अल्फाज पढ़ने की सरगर्मी करवाएँ। आखिर में काफ हुर्फ से शुरू होने वाली एक चीज़ लेकर आने का होमवर्क दें।
बच्चों के साथ की गई सरगर्मियों के तजुर्बात हमें ज़रूर बताएँ। शुक्रिया।